बर्षों से लोगपाल बिल धूल खारा है क्या प्रधान मंत्री कानून के उपर है अगर प्रधान मंत्री के उपर आरोप लगेंगा अगर प्रधान मंत्री से किसी को शिकायत हो वो कहा जाए किसका दरवाजा खटखटा है बर्सों था किसी बात पर चर्चा होती रही कि लोगपार्सी परिदी मेर पुर्धारमंत्री आना चाहिए या नहीं आना चाहिए ये ठीक है कि उस दिन नर्शिंग राउजी ने तो मैंने काथ ता कि मैंने क्लेरे ज상이 दे दिये पुर्धारमंतिरी का आप समाविश कर ले ऐसे मामलों पर जिनका समंद वोट बढ़ाने से था वोट बैंक की राजनी थी इस मामले में ने इस मामले में भी अध्याजाश लाया जा सकता था उस दिन मेरे मित्र इस बात की शिकायत कर रही थे क्या डालते हैं बहुत जादा हस्तक शेफ कर रही है शायद कॉमरेड इंद गुप्ता थे जुडिशल एक्टिविजम अगर पारलमेंट अपना काम न करे और एक्जिगुटिव फैसले न करे मामले को लटका है और जम प्रधान मंत्री से पूंछा जाए क्या आप निर्णे क्यों नहीं करते तो उनका उत्तर यह हो कि निर्णे न करना भी एक मैं समाचार पत्रों में जो कुछ छपा है उसके आधार पर कह रहा हूं अगर वो ठीक नहीं छपा तो नर्सिंग राओ जी उसे ठीक कर देंगे निर्णा इनना लेना भी एक निर्णा है अब ये कर्म योग की स्थिती कैसे देश चलेगा लेकिन निर्णा नहीं लिए गए कभी कभी तो सरकार इस बात की प्रतीक्षा में रही कि निर्णा इटाल दो नए विवाद खड़े होंगे तो जंजट मोल लेना क्या ठीक है पोर्ट सहसरा कर देगा अब पोर्ट ऐसे मामलों में भी फैसला करने लगा है जो एक्जिक्टिव के मामले है जो संसत द्वारा तैह होना चाहिए संसत अपने दाइटो का पालन चौनी कर सकती एक्जिक्टिव जम्मेदारी चौनी ही ले सकती लेकिन इसके लिए इमान्दार होनी चाहिए चुस्त होनी चाहिए मामले लटकाए नहीं जाने चाहिए लेकिन ऐसा नहीं हुआ एशा होना चाहिए हम करना चाहते जो भी आएगा उसे करना पड़ेगा नहीं तो कोई बारा दिन रहेगा है कोई छे मईने रहेगा इस देश की जनता के साथ या न्याय होगा लोगों ने अपना कर्टब विकिया है अगर आत्रशन कुछ थंसद है तो उसके लिए मद्दाता दोशी नहीं है शायद हम मद्दाता के पास ठीक घंक से अपनी बात नहीं कहते है कभी-कभी तो मत्दान की कमी देखकर ये चिंता होती थी जिता लोग तंत्र पर से लोगों का विश्वास उठ रहा है कोई भी सरकार आए क्या होगा ऐसा ही चलेगा को उन्रप होए हमें का हानी यह मंत्रा ने कहां इस देश में अब सब जगे मंत्रा की बात दोराई जाए जोड़ तोड़ करके सरकारे बनाई चाहिए बने तो कारकेम के आधार पर बने और देश को यह आश्वास नजयने के बात बने कि अब लोगों के साथ अन्याय नहीं होगा आप लोगों को अन्याय के लिए ऐसा नहीं होगा कि अन्याय के खिलाब गुहार लगाने की जगा नहीं है लेकिन इसका तो कोई नक्षा दिखाई नहीं नहीं था राष्ट्रपती महोदय ने बुलाया हमें क्योंकि हम सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उबरे हैं अपनी विचार भारा के साथ उबरे हैं अपने कार कमों अपनी नीतियों के साथ उबरे हैं राष्ट्रपती महोदय के विभाशन में हमने कुछ अपने नीटियों का विवेचन किया है ममता जी को उसमें केवल एक बात पर आपकती है मुझे लगता है बाकी का सारा भाशनों ने समी का है और भी मित्रों से मैं पूछना चाहूँगा उस भाशन में कौम सी बात है तराज के लाएगा क्या इस बात का ध्यान रखतर क्या जो भी फैसले होना चाहिए वह आम सहमती से होना चाहिए एक नियूनतम कार्षम पर देश को लाया जाए और फिर बाकी के मामने छोड़ कर हम उसके लिए जुड़ जाए क्या इसकी आवश्रकता नहीं लेकिन कुछ मामले ऐसे हैं जिन पर भी विचार करने की जोगत है हमारे खिलाब सबसे बढ़ा हरूप क्या है हम सामपुरदाए के हम सेक्विलर वादी नहीं है इसलिए सेक्विलर वाद के जितने भी रक्षक हैं आओ इकटे हो जाओ लाटी जंडे समाल लो और भाजपा को सक्ता से हटाओ लोक तंत्र संख्या का खेले और संख्या हमारे पक्ष्य में नहीं है हमने जंसमर्थन प्राप्ष करने में सपन हुए सबसे ज्यादा हमें जंसमर्थन मिलाएं कल्मारी साहिब का मनता अक्मला एकू नहीं के कल्मारी साहिब का कहते हैं ये दूसरों को समझना मुझे नहीं के अध्यक्ष मोदै इस पहली पर भी विचार होना चाहिए कभी हम इस सदन में दो रह गए पहली बार चुने गए तब चार तो आएगा तो वह मुझका सामना करेंगा आज तो हम इतनी बड़ी संख्या में बैठें कि आपके साथ कोई तुल्ला नहीं हो सकती थोड़ी हम विजय हुए हम में विनम्रता है पर आजये ने तो आथ में मंतर होना चाहिए आप सारे देश में थे अब क्या हो रहा है अब आज इस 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 देश में इस समय लोगों के विचारों में मन्थन चल लाए चिंतन की दिशाय बदल नहीं है लोग पुरानी माननिताओं को फिर से कसोटी पर कस रहे हैं मेरी समझ में नहीं यादा कि जब समवित्तान के निर्माताओं ने शाधी ब्या के एक कानूद बनाने की सिफारिश की और यह कहा कि राज उसकी तरफ ज्ञान देगा तो क्या वो सामपरदाइक कारणों से प्रेलित थे क्या यह सामपरदाइक मुद्दा है क्रिमिनल लोग एक है सिफिल लोग क्यों नहीं हो सकता गुआ में अभी भी सिफिल लोग एक है अगर मुस्लिम मित्रों को उसमें कच्छिनाई है तो वो कच्छिनाई आकर बता सकते हैं यह कह सकते हैं कहमें थोड़ा और समय चाहिए अपने समाज को तयार करने के लिए यह नहीं कहा जा रहा है और दल्वी इस बात के लिए उन्हें परेरिस नहीं कर रहे कि थोड़ा बहुत तो संशोधन करो वक्त बदल लाए इसलामिक देशों में परसनल लौ में संशोधन हो रहे है यह थोड़ा परिवर्चन होना चाहिए जंडरी क्वैलिटी का मामला है लोग तंतर संख्या का खेले और संख्या हमारे पच्छी में नहीं है हमने जंसमर्थन प्राप्ट करने में सपन हुए सबसे ज्यादा हमें जंसमर्थन मिलाए कि अज़ाब कल्मारे जायब कल्मारी जायब का मनतात मला कल्मारी साथ का कहते हैं यह दूसरों को समझे ना मुश्के अध्यक्ष मोदै इस पहलू पर भी विचार होना चाहिए कभी हम सदन में दो रह गए तो पहली बार चुने गए तब चार आएगा तो वह मुश्का सामना करेंगे आज तो इतनी बड़ी संख्या में बैठें कि आपके साथ कोई तुल्ला नहीं हो सकती है थोड़ी हम विजय हुए है हमें विनम्रता है पर आजये तो आप मंतर होना चाहिए अध्यक्राश्टी में आया के बात पिख जाए हुआ है अध्यक्राश्टी महोदै ने बुलाया हमें क्योंकि हम सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उबरें अपनी विचार भारा के साथ उबरें अपने कारिकमों अपनी नीटियों के साथ उबरें राष्ट्रपती महोदै के विभाशन में हमने कुछ अपने नीटियों का विवेचन किया है ममता जी को उसमें केवल एक बात पर आपती है मुझे लगता है बाकी का सारा भी भाशन उने इसमी का है और भी मित्रों से मैं पूछना चाहूंगा उस भाशन में कौम सी बात है तराज के लाएगा क्या इस बात का ध्यान रखतर क्या जो भी फैसले होना चाहिए वह आम सहमती से होना चाहिए एक नियूनतम कार्षम पर देश को लाया जाए और फिर बाकी के मामने छोड़ कर हम उसके लिए जुड़ जाए क्या इसकी आवश्यक्ता नहीं है लेकिन कुछ मामले ऐसे हैं जिन पर भी विचार करने की जोगते हैं हमारे खिलाब सबसे बढ़ा हारूप क्या रहा है हम सामपुरदाए के हम सैक्युलर वादी नहीं है इसलिए सैक्युलर वाद के जितने भी रक्षक हैं आओ इकटे हो जाओ लाकी गंडे सुमाल लो और भाजपा को सत्ता बरसों से लोगपाल बिल धूल खारा क्या प्रधान मंत्री कानून के ऊपर है अगर प्रधान मंत्री के ऊपर आरोप लगेंगर प्रधान मंत्री से किसी कोई शिकायत हो वो कहां जाए किसका दरवाजा खट-कटा है वारे वस्ता किसी बाट बाट पर चर्चा होती रही कि लोगपाल प्रधान मंत्री आना चाहिए या नहीं आना चाहिए अगर्धान मंत्री का आप समावेश कर लेए डेकं मिल पूछा बिल का हैं बिल्लिया है और मामलों पर अध्यादेश सदल इस्तगित होने के बाद और मामलों पर अध्यादेश जारी करने के लिए ये सरकार तयार हो गई ऐसे मामलों पर जिनका समन्द वोट बढ़ाने से था वोट बेंग की राजनी थी इस मामले में ने इस मामले में भी अध्याजाश लाया जा सकता उस जिन मेरे मित्र इस बात की शकायत कर रही थे क्या डालते हैं बहुत जादा हस्तक शेप कर रही है शायद कॉमरेड इंद्रजीत गुप्ता थे जुडीशल एक्टिविजम अगर पार्लमेंट अपना काम न करे और एक्जिगुटिव जो भी आएगा उसे करना पड़ेगा नहीं तो कोई बारा दिन रहेगा है कोई छे महीने रहेगा इस देश की जनता के साथ ही अग्याए हो लोगों ने अपना कर्तब लिकिया है अगर आत्रशन कुछ तंसद है तो उसके लिए मद्दाता दोशी नहीं है शायद हम मद्दाता के पास ठीक ढंक से अपनी बात नहीं कहते कभी-कभी तो मत्दान की कमी देखकर यह चिंता होती थी कि ता लोग तंत्र पर से लोगों का विश्वास उठ रहा है कोई भी सरकारा है क्या होगा ऐसा ही चलेगा को उन्रप होई हमें काहान यह मंद्धरा ने कहाता इस देश में अब सब जगे मंद्धरा की बात दोहराई जाए जोड़ तोड़ करके सरकारे बनाई जाए बने तो कारक्यम के आधार पर बने और देश को यह आश्वा समझाने के बात बने कि अब लोगों के साथ अन्याय नहीं होगा आब लोगों को अन्याय के लिए ऐसा नहीं होगा कि अन्याय के खिलाब गुहार लगाने की जगा नहीं है लेकिन इसका तो कोई नक्षा दिखाई ले ले था क्यों फैसले न करे मामले को लटका है और जम प्रधान मंत्री से पूछा जाए क्या आप निर्णे क्यों नहीं करते तो उनका उत्तर ये हो कि निर्णे न करना भी एक निर्णे है मैं समाचार पत्रों में जो कुछ छपा है उसके आधार पर कह रहा हूँ अगर वो ठीक नहीं छपा तो नर्सिंग राव जी उसे ठीक कर देगे निर्णे इनना लेना भी एक निर्णे है अब ये कर्म योग की स्थिती कैसे देश चलेगा लेकि निर्णे नहीं लिए गए कभी कभी तो सरकार इस बात की प्रतीक्षा में रही कि निर्णे टाल दो नए विवाद कड़े होंगे तो जंजट मोल लेना क्या ठीक है कोर्ट सैसरा कर देगा अब कोर्ट ऐसे मामलों में भी फैसला करने लगा है जो एग्जेकुटिव के मामले है जो संसद द्वारा तै होना चाहिए संसद अपने दाइतों का पालन चौन ही कर सकती एग्जेकुटिव जिम्मेदारी चौन ही ले सकती लेकिन इसके लिए एग्जेकुटिव इसके लिए कार पाने का इमानदार होनी चाहिए, चुस्त होनी चाहिए मामले लटकाये नहीं जाने चाहिए लेकिन ऐसा नहीं हुआ ऐसा होना चाहिए हम करना चाहिए